मूवी का स्टार्ट एज सिटी से होता है, जहां अंडर वाटर प्लम्बिंग रिपेयर के दौरान एक आदमी को एक लॉक्ड चेस्ट मिलता है, जिसको अनलॉक करने पर उसके अंदर से एक ग्रीन wooden mask निकलता है। चेस्ट अनलॉक करते ही उस आदमी पे एक पाइप आके गिरता है और उसकी वहीं डेथ हो जाती है। सीन्स एक कॉमन मैन Stanley इपकिस पे शिफ्ट होते हैं। Stanley एक बैंक क्लर्क होता है, जो एज सिटी के लोकल बैंक में काम करता है। Stanley की लाइफ में कुछ भी ठीक नहीं हो रहा होता है। हर कोई उसकी इंसल्ट करता है, सिर्फ उसके कॉलीग और बेस्ट फ्रेंड चार्ली स्कूमेकर के अलावा, जो उसे वीकेंड पे कोको बोंगो नाइट क्लब ले जाने का कहता है। तभी बैंक में एंट्री होती है सिंगर टीना की, जिसे उसके बॉयफ्रेंड टायरल ने रॉबरी की प्रेपरेशन के लिए बैंक की लेआउट रिकॉर्ड करने भेजा होता है। टीना Stanley के पास न्यू अकाउंट ओपन करने की इंफॉर्मेशन लेने बैठ जाती है और उसी दौरान रिकॉर्डिंग भी कर लेती है। Stanley गैराज में अपनी कार लेने जाता है, जो उसने ठीक करवाने के लिए दी थी। वहाँ भी शॉप का ओनर Stanley को बेवकूफ बना के खराब सी पुरानी कार दे देता है, जिससे नाइट क्लब ले जाके Stanley की बहुत इंसल्ट होती है। उसके बाद चार्ली उसे वहीं छोड़कर अकेले अंदर चला जाता है, जिस पर गार्ड्स उसे क्लब से बाहर फेंक देते हैं। वहाँ Stanley को टीना मिलती है, जिसके सामने Stanley अपनी अच्छी इमेज बनाने की कोशिश करता है तो गार्ड Stanley की कार ले लेता है, जिस पर Stanley बहुत एम्बेरस हो जाता है। उससे बुरा ये होता है कि ब्रिज के बीचों बीच Stanley की कार खराब हो जाती है, जिस पर अनॉय होकर वो ब्रिज से नीचे देख रहा होता है कि उसे कोई आदमी पानी में डूबता नजर आता है। Stanley फौरन से उसे बचाने पहुंचता है तो देखता है कि वो कोई आदमी नहीं बल्कि गार्बेज है। वहाँ Stanley को एक मास्क मिलता है, जिसे लेके वो घर आ जाता है। Stanley मिरर के सामने जाके मास्क ट्राई करता है। मास्क लगाते हुए वहाँ लाइटनिंग शुरू हो जाती है और Stanley एक green faced zoot suited trickster the mask में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जिसके बाद वो खुद को और अपनी सराउंडिंग्स को विलिंगली कार्टूनिश वे में ऑल्टर कर लेता है। मास्क मैन में बदल के Stanley बिल्कुल भी कॉमन और नाइस गाय नहीं रहता है। वो एक सेल्फिश और स्ट्रॉन्ग मैन बन जाता है, जो हर उस इंसान से बदला लेता है जिसने उसके साथ कुछ गलत किया हो। इसका स्टार्ट वो अपनी लैंड लेडी के साथ करता है, जिसके अपार्टमेंट के बाहर वो एक बड़े से हैमर से अलार्म क्लॉक को स्नूज करने की कोशिश कर रहा होता है। Stanley की लैंड लेडी निकल के उस पर फायरिंग करती है, जिस पर वो विंडो तोड़ के बाहर निकल जाता है। Stanley रोड पे जा रहा होता है कि उसे कुछ थीव्स रोक लेते हैं। Stanley बहुत ही स्टाइल से उन्हें वहाँ से भगाता है। Stanley मैजिशियन बने उन्हें बैलून से डिफरेंट शेप बना के दिखाता है और एंड पे एक बैलून को गन में बदल के उन्हें डरा के भगा देता है। इसके बाद Stanley गराज में मैकेनिक से बदला लेता है। नेक्स्ट डे उठ के Stanley को लगता है कि शायद वो कोई ड्रीम देख रहा था, मगर तभी डोर नॉक होता है। डोर पे पुलिस होती है, जो Stanley से उसकी लैंडलेडी के साथ होने वाले इंसिडेंट पर क्वेश्चनिंग करने आते हैं। कैलावे Stanley से पूछता है कि क्या नेक्स्ट डोर होने पर उससे कोई आवाज आई या उसने कुछ देखा, जिस पर Stanley ये कहता है कि उसे हियरिंग प्रॉब्लम है, इसलिए उसने कुछ नहीं सुना है। Stanley ऑफिस के लिए तैयार होने के बाद मास्क को विंडो से बाहर फेंक देता है, मगर हम देखते हैं कि वो मास्क वापस अंदर आ गया है। ऑफिस पहुंचने पर रिपोर्टर पैगी Stanley से गराज पे हुए इंसिडेंट पर क्वेश्चनिंग करने आती है, क्योंकि उसे वहां Stanley की कार का बिल मिलता है। पैगी को पता चलता है कि वो Stanley ने ही उसके पेपर के लिए लेटर्स भेजे थे जो काफी हिट गए थे, जिसके बाद वो Stanley से फ्लर्ट करते हुए उसे अपना नंबर देके चली जाती है। रात Stanley टीना की परफॉर्मेंस अटेंड करने के लिए वापस मास्क पहनता है, जिसके बाद वो अपने ही बैंक को रॉब करता है। Stanley के बैंक रॉब करने से टायरल के आदमियों का प्लान खराब हो जाता है, जो बैंक रॉब करने के लिए बाहर खड़े होते हैं। उल्टा पुलिस Stanley की बजाय उन पे अटैक करके टायरल के खास आदमी को मार देती है। Stanley रॉबरी के बाद एक अच्छी कार में नाइट क्लब आता है, जहां वो टीना की परफॉर्मेंस एंजॉय करता है और उसके साथ बहुत देर तक डांस भी करता है। ऐसा करने से Stanley as mask man टीना को इम्प्रेस कर लेता है। वो दोनों किस करते हैं, तभी वहाँ टायरल अपने आदमियों के साथ पहुंच जाता है। टायरल को पता चल चुका होता है कि उसके आदमियों की जगह मास्क मैन ने बैंक रॉब किया है, इसलिए वो Stanley पे अटैक कर देता है। पहले तो Stanley टायरल को उसके लीगल कामों की लिस्ट बताना शुरू हो जाता है। जब ये वर्क नहीं करता तो टायरल का आदमी Stanley पे फायरिंग करता है। Stanley एज मास्क मैन बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है, जिस पर वो बहुत ही फनी वे में अपनी बॉडी को मोल्ड करते हुए बुलेट से बच जाता है। इसके बाद Stanley टायरल और उसके आदमी को ट्रिक करते हुए शो करता है कि उसे बुलेट लग गई है। Stanley बहुत ही इमोशनल एक्टिंग करते हुए टायरल के आदमी को इमोशनल कर देता है, मगर टायरल उसका दिमाग समझ जाता है। टायरल और उसका आदमी Stanley पे फिर फायरिंग शुरू कर देता है, मगर Stanley किसी कार्टून की तरह जंप करता वहाँ से भाग जाता है। पीछे से पुलिस आकर बैंक रॉबरी के इल्जाम में टायरल को अरेस्ट कर लेती है। डिटेक्टिव कैलावे को वहाँ Stanley के पजामा का पीस मिलता है, जो टायरल की फायरिंग के दौरान उतर के वहाँ गिर जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग Stanley मास्क हाथ में लिए सो रहा होता है कि कैलावे वहाँ आ जाता है। Stanley मास्क छुपाने के लिए अपनी क्लोजेट खोलता है तो अंदर से भी रॉब की हुई मनी निकल आती है। Stanley किसी तरह मनी और मास्क को हाइड करके डोर ओपन करता है। कैलावे पूछे बगैर अंदर आकर Stanley से क्वेश्चनिंग करना शुरू कर देता है, मगर कोई प्रूफ ना मिलने पर वहाँ से चला जाता है। टायरल सीरियल किलर्स को हैवी अमाउंट देकर मास्क मैन को ढूंढने भेज देता है और टीना को वार्न करता है कि अगर उसने टायरल को चीट किया तो उसके साथ अच्छा नहीं होगा। बैंक पहुंचने पर Stanley हर जगह पुलिस ही पुलिस देखता है। उसका बॉस उसे लेट आने पर एज यूजुअल रूटीन की तरह उसे डांटता है। तो इस बार Stanley उसे आगे से जवाब देके चुप करवा देता है। तभी वहाँ टीना आ जाती है, जो Stanley को बताती है कि उसे मास्क मैन पसंद है। इस पर Stanley टीना को इम्प्रेस करने के लिए कह देता है कि मास्क मैन उसका कॉलेज फ्रेंड है। टीना जब मास्क मैन से मिलने की रिक्वेस्ट करती है तो Stanley उसे मास्क मैन से मिलवाने के लिए हाँ बोल देता है। Stanley जाकर साइकियाट्रिस्ट आर्थर न्यूमन से मिलता है, जिसने रिसेंटली मास्क पे बुक पब्लिश की होती है। वहाँ Stanley पे रिवील होता है कि ये मास्क Loki Norse गॉड की क्रिएशन है। Norse गॉड नाइट और mischief का गॉड है। डॉक्टर आर्थर के सामने मास्क फेंक के चेंज होने की कोशिश करते वक्त Stanley पे ये रिवील होता है कि मास्क के पावर्स बस रात के वक्त काम करती हैं, क्योंकि डे लाइट में Stanley चेंज नहीं हो पाता है। रात को Stanley एक लोकल पार्क में टीना से मिलता है, जो वहाँ मास्क मैन से मिलने आई होती है। Stanley बुश के पीछे जाके मास्क मैन में चेंज हो जाता है। मास्क मैन और टीना का रोमांस चल ही रहा होता है कि वहाँ कैलवे आकर उन्हें इंटरप्ट कर देता है। कैलवे Stanley को अरेस्ट करने लगता है तो Stanley फिर से कॉमेडी स्टार्ट कर देता है। जब पुलिस इंस्पेक्टर Stanley को सर्च करना शुरू होते हैं तो उन्हें उसकी पॉकेट्स में से सर्कस की हर बड़ी से छोटी चीज मिलती है। Stanley कैलवे को ट्रिक करते हुए उसे उसके कॉलीग के साथ हैंडकफ करके पार्क से बाहर निकलता है तो वहाँ एक पुलिस की लंबी लाइन उसे अरेस्ट करने आई होती है, जिन्हें वो बहुत ही स्टाइल से डिस्ट्रैक्ट करके वहाँ से भागता है। Stanley क्यूबन पीट सॉन्ग पर परफॉर्मेंस स्टार्ट करके सब पुलिस वालों को अपने साथ डांस करने पर लगा देता है। तब तक कैलवे वहाँ आ जाता है, जो पुलिस वालों को दोबारा नॉर्मल करके Stanley के पीछे आता है, मगर Stanley तब तक मास्क उतार कर पैगी के साथ वहाँ से निकल जाता है। पैगी Stanley को डबल क्रॉस करते हुए मनी के लिए टायरल के हवाले कर देती है, जहाँ टायरल Stanley को मारने की धमकी दे के मास्क का यूज सीख लेता है, जिसके बाद वो Stanley के अपार्टमेंट जाके वहाँ से पैसे भी ले लेता है। इसी दौरान में Stanley का डॉग माइलो उन्हें फॉलो करने लग जाता है। टायरल Stanley से अपना काम निकलवा के उसे पुलिस स्टेशन के बाहर कैलवे के आगे फेंक देता है। कैलवे Stanley को फौरन जेल के अंदर डाल देता है, जिसके विंडो से Stanley अपने डॉग को देखता है, जो आंखों में आंसू लिए बेचारगी से Stanley को देख रहा होता है। ये एक बहुत ही इमोशनल सीन होता है। जेल में Stanley से मिलने टीना आती है, जो Stanley के मास्क मैन होने की न्यूज सुन चुकी होती है। Stanley टीना को बताता है कि ये मास्क इंसान के हिडन डिजायर्स पूरा करता है, फिर वो इविल हो या रोमांटिक, मास्क पहनने के बाद इंसान कुछ भी कर गुजरने को तैयार हो जाता है। टीना Stanley से कहती है कि उसे हीरो बनने के लिए मास्क पहनने की जरूरत नहीं है, वो as a common human being भी किसी से कम नहीं है। टीना Stanley से अपना लव एक्सप्रेस करती है, जिसके बाद बताती है कि वो टायरल से बचने के लिए अंडरग्राउंड हो रही है। कुछ टाइम गुजरने के बाद वो Stanley से मिलने आएगी। टीना जब पुलिस स्टेशन से बाहर आती है तो टायरल के लोग उसे देख लेते हैं। टीना उनसे बचते भाग रही होती है, जिसे Stanley जेल की विंडो से देख लेता है। टीना के लिए परेशान Stanley अपने डॉग माइलो को जेल की विंडो पे जंप करने को कहता है। सेवरल अटेम्प्ट्स के बाद फाइनली माइलो जंप कर लेता है, जिस पर Stanley उसे कैच करके अपने पास अंदर कर लेता है। यहाँ टायरल टीना को पकड़ लेता है, जिस पर टीना उसे झूठ बोल देती है कि वो सिर्फ Stanley से इसलिए मिलने गई थी ताकि पता चल सके कि Stanley से पुलिस को क्या स्टेटमेंट दी है। टायरल टीना को हॉस्टेज बना लेता है क्योंकि उसे टीना की बातों पे यकीन नहीं आता है। सीन Stanley पे शिफ्ट होते हैं, जो माइलो को स्लीपिंग ऑफिसर की पॉकेट से कीज लेने का कहता है। माइलो खुद को एक इंटेलिजेंट डॉग साबित करते हुए बड़ी चालाकी से इंस्पेक्टर की पॉकेट से कीज निकाल कर Stanley को दे देता है। Stanley खुद को फ्री करके इंस्पेक्टर की पॉकेट से गन निकालता है। ये इंस्पेक्टर उठ जाता है, मगर Stanley गन उसके सर पे मार के उसे बेहोश कर देता है, जिसके बाद वो वहाँ से निकल रहा होता है कि कैलवे वहाँ आ जाता है, जो Stanley को वार्न करता है कि वो कुछ भी कर ले, यहाँ से नहीं निकल सकता है, जिस पर Stanley उसी को हॉस्टेज बना के सक्सेसफुली जेल से भाग निकलता है। टायरल गाड़ी में बैठे मास्क पहन लेता है। वो टीना को फोर्सफुली अपने साथ कोको बैंगो चैरिटी बॉल ले जाता है, जिसे निको होस्ट कर रहा होता है। निको टायरल का सबसे बड़ा एनिमी है। उस फंक्शन में सिटी के सब नामवर लोग आए होते हैं, इंक्लूडिंग मेयर टिल्टॉन। टायरल वहां पहुंचकर फाइटिंग स्टार्ट करवा देता है। जब निको उस पर शूट करता है तो मास्क की वजह से टायरल को कुछ नहीं होता, उल्टा वो वही बुलेट्स मुंह से निको को मारते हुए उसे रास्ते से हटा देता है। Stanley डेस्परेटली टायरल को रोकना चाहता है, बस इसीलिए वो नाइट क्लब पहुंच के कैलोवे और माइलो को कार में छोड़ के पिस्टल लिए क्लब में चला जाता है, जहां वो देखता है कि टायरल टीना को एक ट्री से टाई अप करके उसके पास बॉम्ब रख रहा है, जिसे वो पूरे क्लब को डिस्ट्रॉय कर देगा। Stanley चार्ली को मिल के गन देता है और उससे कहता है कि लोगों को क्लब से बाहर निकाल दे। वो टायरल पे अटैक करने ही लगता है कि टायरल का आदमी उसे पकड़ कर टायरल के पास ले आता है। सीन्स माइलो पे शिफ्ट होते हैं, जो बहुत ही स्टाइल से खुद ही कार का डोर ओपन करके Stanley की हेल्प करने क्लब में पहुंच जाता है। इससे पहले कि टायरल Stanley को कुछ करता, टीना टायरल को ट्रिक करती है। वो लास्ट विश के तौर पे टायरल से मास्क के बगैर किस मांगती है। जब टायरल मास्क उतारता है तो टीना उसके हाथ में पकड़ा मास्क किक करके दूर फेंक देती है, जिसे माइलो पकड़ लेता है। टायरल के आदमियों से बचने की कोशिश में माइलो अनइंटेंशनली खुद मास्क पहन लेता है, जिसके बाद वो टायरल के आदमियों को टफ कंपटीशन देता है। यहाँ टायरल और Stanley के बीच फाइट शुरू हो जाती है। दोनों ही एक दूसरे को बहुत मारते हैं, जिसके बाद टायरल को बेहोश करके Stanley माइलो के फेस से मास्क उतार के खुद पहनने ही लगता है कि टायरल के आदमी उस पर फायरिंग शुरू कर देते हैं। यही वजह होती है कि मास्क दूर गिर जाता है। Stanley फायरिंग से बचते हुए काउंटर के पीछे छुप जाता है। ऐसा लगता है कि फायरिंग की वजह से वो मर गया है, जिस वजह से टायरल के आदमी फायरिंग रोक देते हैं। मगर तभी Stanley मास्क पहने वहाँ एंट्री देता है, जो एक जायंट वेपन निकाल के सब आदमियों को वहाँ से डरा के भगा देता है। बॉम्ब एक्सप्लोड होने में बस कुछ ही टाइम बचा होता है। Stanley वहाँ पहुँच के बॉम्ब को अपने मुंह में डाल लेता है। मास्क की वजह से उसे कुछ नहीं होता और बॉम्ब उसके अंदर ही एक्सप्लोड हो जाता है। टायरल एक बार फिर Stanley पे अटैक करने आता है तो Stanley उसे पॉन्ड के थ्रू गटर में गिरा देता है। Stanley मास्क उतार के टीना को फ्री करता ही है कि चार्ली वहाँ पुलिस ले आता है जो सबको अरेस्ट कर लेती है। Stanley टीना को लिए क्लब से निकल ही रहा होता है कि कैलवे उसे रोक लेता है। कैलवे Stanley को अरेस्ट करने ही लगता है कि मेयर टिल्टन उसे रोक देता है। मेयर कहता है कि Stanley ने ही उनकी जान बचाई है और मास्क मैन Stanley नहीं टायरल था, जिस पर Stanley सब एविडेंस से फ्री होकर वहाँ से बच निकलता है। लास्ट सीन्स में Stanley टीना, माइलो और चार्ली के साथ ब्रिज पे जाके मास्क वापस सी में फेंक देता है, जिसके बाद टीना और Stanley किस कर रहे होते हैं कि चार्ली सी में छलांग लगा के मास्क को पकड़ने की कोशिश करता है, मगर मास्क माइलो पकड़ लेता है और इसके साथ ही मूवी एंड हो जाती है।